गरियाबन जिला ब्लॉक फिंगेश्वर के ग्राम पंचार लोरसरी के पंचार प्रितिनीद्यों ने जंदर्शन के माध्यम से कलेटर को आवेदन देते हुए सरकार की जमीन से अतिकमर को हटाने की मांग को लेकर आवेदन दिया है इसमें उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि ग्राम लोरसरी के पटवारी हलका नंबर 35 में स्थित शास्की भूमी खस्रा नंबर 21 बतीस रखवा 1420 हेक्टर को पंचायत में प्रस्ताव कर शास्की भवन अटल बजार हित्व अरक्षित किया गया था वहीं स्थित शास्की राशी 250 डिसमिल जमीन दिया जाना था जिसमें उक्त भूमी पर 20 बाई 20 की जमीन में आंगर बाड़ी भव निर्माण की अनुमती नायाब तहसिल्दा दोरा दी गई थी वहीं उक्त जमीन में ही 250 डिसमिल जमीन पर साहू समाच के लिए 67 मज़ से रंगमच का निमाण भी किया जा चुका है मगर शेश बच्चे शास की जमीन के 65 डिसमिल जमीन में साहू समाच के कुछ लोगों दोरा पुरा कबजा करने के उद्देश सी 3 फिट का आहता निमान किया जाने का प्रयास किया गया जिसकी शिकाय सर्पंच घंशाम पटेल और वाइट पंचो दोरा तहसीदार राजिम से की गई जिसमें 6 अपरेल को स्थगन दिये जाने के बाद भी उस आदिश की अवेलना कर निर्मान कार करवाया जा रहा है जिसके विरुद सनुलाज, सहाउ और अन्य लोगोद्वारा अपर कलेक्टर के समझ पुना रिलेक्ष्ण नाचिका लगाई गई है साथी सहाउ समाज के कुछ लोगोद्वारा सर्पन घंशाम पटेल के विरिद जूटी शिकायत भी की गई है आतिक्रामन हटवाने के लिए और उन लोगों का तीन जगा भवन बन चुका है उसके बाद और असक्रामन कर रहा है जबकि अन्य समाज का कहीं पर भवन नहीं बना है तो अन्य समाज को भी जमीन चाहिए तो पंचायद दोरा प्रस्तावीत किया गया है कि हर समाज को धाई डिसमीन देना है आलही में सहाव समाज के जो पूरे बेक्ती है और उसके पदाधिकारी है वो सभी ने जिवर्दस्ति हों पर कब्जा कर दिये हैं तो कब्जा हटवाने के लिए हम क्लेक्टर मोदे से गवार लगा रहे हैं कब्जा करने वाला बेक्ती कौन है छन्नुलाल सहाव कोई पदाधिकारी है कि कहा कर रहने वाला है वो लोर्सी कही है